नमस्कार दोस्तों, मैं deepak Tripathi आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel H M coaching classes में। जैसा कि आप सबको पता है कि चक्रवृद्धि ब्याज की क्लासें चल रही हैं, दो क्लासें हो चुकी हैं और ये आज चक्रवृद्धि ब्याज की तीसरी क्लास है। तो इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे exampur के चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चंस की। मैं आपको बता दूं कि मैं आप सबको exampur बुक के क्वेश्चंस करवा रहा हूं और exampur बुक के चक्रवृद्धि ब्याज चैप्टर के दो क्लासों में कुछ प्रश्न हो चुके हैं, बीस प्रश्न हो चुके थे और आज उसके आगे के प्रश्न शुरू होंगे। तो चलिए आगे वाले प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, पहला प्रश्न बोला जा रहा है कि दो वर्ष के साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर और तीन वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर का अनुपात ज्ञात करें जब ब्याज की दर आठ प्रतिशत प्रतिवर्ष हो और ब्याज की गणना वार्षिक हो। रेट आपको बताया गया है आठ परसेंट होना चाहिए, रेट आठ परसेंट है तो दो वर्ष के साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज के बीच में जो अंतर होगा वो निकालना है। तीन वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच में जो अंतर होगा वो निकालना है। उसके बाद बताना है कि इनके अनुपात क्या होंगे। दो वर्षों का C I minus S I ratio, तीन वर्षों का ci माइनस एस आई, ये चीज आपको निकालनी है। रेट आपको दिया गया है। देखिए, मैंने आपको पिछली क्लास में ही बताया कि जब आपके पास रेट हो और मूलधन ना दिया गया हो तो आपको मूलधन मानने का बिल्कुल आसान सा तरीका है कि इस रेट को फ्रैक्शन में बदल लीजिए। आठ परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो कितना आ जाएगा, दो बटे पच्चीस। आठ परसेंट को जब फ्रैक्शन में लिखेंगे तो कितना आ जाएगा, दो बटे पच्चीस। अब मैंने आपको पिछली क्लास में ही बताया था कि ये जो नीचे हर में संख्या आएगी, आप समय देख लीजिए कि समय कितना है, तीन वर्षों का हमको निकालना है ci compound interest, तो तीन वर्षों का निकालना है, हर में जो संख्या आएगी उसकी घात टाइम को लगा देंगे, है ना, तो इसकी घात तीन कर देंगे, पच्चीस की घात तीन, तो पच्चीस की घात तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस का क्यूब कितना होता है, पंद्रह छह सौ पच्चीस, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। अब मैंने पच्चीस का क्यूब कर लिया है। अगर दो वर्षों का मैं ci निकालूं, दो वर्षों का compound interest निकालूं तो कितना होगा, देखिए रेट क्या है? आठ परसेंट, तो एक वर्ष, दो वर्ष, दो वर्षों का compound interest और सिंपल इंटरेस्ट का पहले मैं निकालूंगा, है ना, अंतर। तो चाहे आठ परसेंट निकाल लीजिए, चाहे दो बटे पच्चीस निकाल लीजिए। इसका पंद्रह छः सौ पच्चीस का दो बटे पच्चीस कितना हो जाएगा? बारह सौ पचास, बारह सौ पचास। अब इस बारह सौ में भी अगले साल ब्याज लगेगा दो बटे पच्चीस, तो इसका दो बटे पच्चीस कितना हो जाएगा? सौ। अब यहाँ पर देखिए सीधे सीधे निकल करके आ जाएगा कि दो सालों में दो वर्षों का C I minus S I निकालना है। ये जो संख्या है यहाँ पर ये और ये, ये तो सिंपल इंटरेस्ट है, दोनों मूलधन पर लगा है। अलग से ये लगाया गया है, इन तीनों को मिला करके चक्रवृद्धि ब्याज होगा और अलग से क्या है सौ, यही इसका अंतर हो जाएगा। ये टोटल होगा चक्रवृद्धि ब्याज और ये इतना होगा साधारण ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज में साधारण ब्याज को हटा दिया जाए, अगर इनको हटा दिया जाएगा साधारण ब्याज का तो क्या बचेगा? सौ, यानी इसका अंतर कितना आ जाएगा? सौ। दो वर्षों का ci माइनस एस आई कितना आ जाएगा? सौ अनुपात। अब हमको निकालना है तीन वर्षों का C I minus S I, compound interest minus simple interest. तो तीन वर्षों का भी ऐसे ही निकालेंगे, एक दो तीन। इसका आठ परसेंट बारह सौ पचास, बारह सौ पचास। अब इसका फिर से निकालेंगे ब्याज कितना हो जाएगा? सौ। अब इसका और इसका ब्याज लगेगा दो सौ। इसका फिर से ब्याज लगेगा तीसरे वर्ष में, दूसरे वर्ष वाले का जो ब्याज होगा, इसका इसका तो लग चुका है, इसका भी लग चुका है, ये बचा है सौ, इसका ब्याज लगेगा तो कितना आ जाएगा? आठ। तो इसका देखिए simple compound interest minus simple interest कितना निकल करके आएगा, ये सौ, दो सौ और ये आठ, कितना? तीन सौ आठ, तीन सौ आठ। तो रेशियो कितना निकल करके आया है, इसको काट देंगे, चार से कटेगा पच्चीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, पच्चीस रेशियो सतहत्तर आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, किसी निश्चित राशि पर दो वर्षों में आठ परसेंट प्रतिवर्ष की दर से लिया गया साधारण व चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर तीन रुपये बीस पैसे है, तीन दशमलव दो जीरो है। मूलधन ज्ञात करें।
रेट है आठ परसेंट और ci माइनस एस आई कितना दिया गया है, तीन दशमलव दो जीरो रुपए। मूलधन ज्ञात करना है आपको, प्रिंसिपल निकालना है। मूलधन पता नहीं है, मूलधन पता करने का क्या तरीका है, टाइम यहाँ पर देखिए दो वर्ष दिया गया है। मूलधन निकालने का क्या तरीका बताया, सबसे पहले रेट को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। आठ परसेंट को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो कितना आएगा, दो बटे पच्चीस। आठ परसेंट बराबर दो बटे पच्चीस। टाइम जितना दिया हो गया होगा हर में उसकी घात लगा करके वही मूलधन मान लेंगे, क्योंकि हमको मूलधन मानना है। आप कुछ भी मूलधन मान सकते हैं, एक्स मान सकते हैं, वाई मान सकते हैं, सौ मान सकते हैं, जो भी मानिए। तो यहाँ पर मैं इसलिए बता रहा हूँ कि क्या मानना है, क्योंकि इससे कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। जब पच्चीस की घात दो करेंगे कितना आ जाएगा, छः सौ पच्चीस। छः सौ पच्चीस आपका मूलधन आ जाएगा। ब्याज निकालना है आपको, compound interest भी और सिंपल इंटरेस्ट भी। तो छह सौ पच्चीस का दो वर्षों का सिंपल इंटरेस्ट क्या निकल करके आएगा, पचास और पचास, ये रहेगा सिंपल इंटरेस्ट दो वर्षों का, क्योंकि मूलधन पर ही निकाला जाएगा, है ना। लेकिन आपको निकालना क्या है, compound interest भी निकालना है। तो दूसरे साल में जब ब्याज लगेगा, अगर ये पहले साल का ब्याज हो, ये दूसरे साल का, दूसरे साल में जो ब्याज लगेगा पहले साल का आठ परसेंट यानी दो बटे पच्चीस, कितना आ जाएगा, चार। तो compound interest minus simple interest अगर यहाँ से निकाला जाएगा, ये टोटल रहेगा compound interest, ये ऊपर वाले सौ रहेंगे सिंपल इंटरेस्ट, यानी एक सौ चार compound interest है, सौ है सिंपल इंटरेस्ट, तो इनका अंतर कितना आया, चार। इनका अंतर चार आएगा और यहाँ पर अंतर कितना दिया गया है प्रश्न में, तीन दशमलव दो जीरो। तो ये चार यूनिट किसके बराबर होगा, तीन दशमलव दो जीरो के। आपको निकालना क्या है, मूलधन, यानी ये छह सौ पच्चीस यूनिट आपको पता करना है। छह सौ पच्चीस यूनिट आपको निकालना है। ये कितने के बराबर हो जाएगा, चार से देखिए काट देंगे, चार एक कम चार, चार अट्ठे बत्तीस दशमलव आठ, एक यूनिट बराबर दशमलव आठ, तो छह सौ पच्चीस यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, छह सौ पच्चीस गुणते दशमलव आठ, पाँच सौ रुपए। कितना आ जाएगा आंसर, पाँच सौ रुपए।
अगला प्रश्न देखिए, किसी निश्चित राशि पर दो वर्षों में लिया गया चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ तिरपन रुपए है और समान राशि, समान अवधि और समान ब्याज की दर पर लिया गया साधारण ब्याज एक सौ पचास रुपए है। ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। टाइम दिया जा रहा है दो वर्षों का। ci कितना है? एक सौ तिरपन। एस आई कितना है? एक सौ पचास। बस यही आपको प्रश्न में दिया जा रहा है। अवधि समान है, राशि समान है, यानी टाइम और प्रिंसिपल समान है। टाइम दो साल का ही है, प्रिंसिपल भी समान है, यानी मूलधन जो है वो बराबर है। आपको केवल निकालना क्या है? रेट निकालना है, दर निकालना है। तो देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि एस आई एक सौ पचास दिया गया है, दो सालों का साधारण ब्याज एक सौ पचास है। साधारण ब्याज हर साल बराबर बराबर लगता है, यानी एक साल में कितना लगा होगा? दो साल का साधारण ब्याज अगर 150 है तो एक साल में इसका आधा ब्याज लगा होगा, क्योंकि हर साल बराबर लगता है साधारण ब्याज। एक साल में कितना लगा होगा? पचहत्तर। दूसरे साल में कितना लगा होगा? पचहत्तर साधारण ब्याज। ठीक है, अब बात आती है चक्रवृद्धि ब्याज की। राशि सेम है, प्रिंसिपल जो यहाँ पर रहा होगा इसी प्रिंसिपल पर जिस रेट से ये लगा होगा पचहत्तर, उसी रेट से ये भी लगा होगा पचहत्तर। ये था इसका साधारण ब्याज। आज जब चक्रवृद्धि ब्याज की बात आती है तो चक्रवृद्धि ब्याज कितना जाता है? तीन। टाइम है केवल दो सालों का। पचहत्तर पहले साल में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होता है, तो पहले साल का कितना होगा? पचहत्तर ही होगा। अगले साल पचहत्तर ब्याज लगा इस प्रिंसिपल पर, और इस पचहत्तर पर भी कुछ ब्याज लगा होगा, जितना उसका रेट रहा होगा, जितनी दर रही होगी, उसी दर से इस पचहत्तर पर भी अगले साल ब्याज लगेगा। और वो ब्याज कितना है? एक सौ पचास से कितना ज्यादा है? तीन। तो ये ब्याज कितना लगा होगा? तीन। अब पचहत्तर पर तीन ब्याज लगा है तो रेट यहां से निकाल सकते हैं कि ये तीन जो है पचहत्तर का कितना परसेंट है, तो तीन बटे पचहत्तर गुणते सौ, पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, चार परसेंट। तो रेट निकल करके क्या आ गया, दर कितनी आ गई? चार परसेंट। अब मान लीजिए आपसे पूछा जाता कि मूलधन क्या होगा, तो मूलधन भी यहीं से निकल आता। ये प्रिंसिपल है, पहले साल में ब्याज लगा है, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होता है, तो इस प्रिंसिपल का चार परसेंट ही तो होगा ये ब्याज। बस प्रिंसिपल का चार परसेंट बराबर पचहत्तर, यहीं से आ जाता पच्चीस। अब पच्चीस से पचहत्तर को गुणा कर देते, यही इसका मूलधन हो जाएगा।
किसी निश्चित राशि पर दो वर्षों के लिए लिया गया चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ पाँच रुपए है और साधारण ब्याज सौ रुपए है। वार्षिक ब्याज की दर तथा मूलधन ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर मूलधन आपसे पूछ लिया गया। टाइम है दो वर्ष, एसआई कितना है सौ रुपए, ci compound interest कितना है एक सौ पाँच रुपए। ये डाटा आपको दिया गया है, मूलधन सेम है, रेट आपको पता करना है, दर भी समान है। टाइम यहाँ पर दो वर्ष दिया गया है, तो एसआई में फिर वही चीज आ गई कि सौ रुपए दो साल का ब्याज है, सिंपल इंटरेस्ट यानी हर साल बराबर लगेगा, तो एक साल का कितना होगा पचास, अगले साल का पचास। कोई भी प्रिंसिपल यहाँ पर रहा होगा उस पर पहले साल में उसी दर से पचास, दूसरे साल में उसी दर से पचास। यह तो रहा आपका सिंपल इंटरेस्ट। लेकिन जब compound interest लगा तो इससे पांच ज्यादा लगा, तो पहले साल तो compound interest और सिंपल इंटरेस्ट बराबर है, दूसरे साल इस मूलधन पर तो ब्याज लगेगा ही, इस ब्याज पर भी ब्याज लगना है, तो ब्याज पर कितना ब्याज लगा पांच, कि ये पांच एक्स्ट्रा है। अब देखिए टोटल चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो गया है एक सौ पाँच, ठीक है। तो ये पांच एक्स्ट्रा लगा, ये इस पचास पर लगा है, तो बस यही निकालना है कि ये पांच इस पचास का कितना परसेंट है, यही इसका रेट हो जाएगा। तो पचास पांच, ये पचास का कितना परसेंट है दस परसेंट। अब प्रिंसिपल निकालना है, तो इस प्रिंसिपल का दस परसेंट होगा ये पचास, मतलब ये प्रिंसिपल कितना रहा होगा, ये प्रिंसिपल रहा होगा पांच सौ, पांच सौ का दस परसेंट पचास। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देखिए। दो वर्षों में बारह सौ रुपए पर लिया गया चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ तेईस रुपए है, वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। टाइम दो वर्ष, रुपए हैं बारह सौ, यानी प्रिंसिपल कितना है बारह सौ, चक्रवृद्धि ब्याज कितना है एक सौ तेईस रुपए, ci एक सौ तेईस रुपए। पूछा क्या गया है, वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए एक काम आप कर सकते हैं कि सीधे सीधे इसका फार्मूला लगा दीजिए, उससे भी निकल आएगा। लेकिन अगर आप फार्मूला नहीं लगाना चाहते हैं तो इसका एक बेहतरीन तरीका है। उसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, प्रिंसिपल है और हमें अमाउंट निकालना पड़ेगा। तो प्रिंसिपल कितना है और इसका रेशियो बनाना पड़ेगा। प्रिंसिपल है बारह सौ, अमाउंट यानी मिश्र धन किसे कहते हैं, जब मूलधन में ब्याज को जोड़ दिया जाए तो वही हो जाता है क्या, मिश्र धन। अब मिश्र धन इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह सौ तेईस। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का हमने रेशियो अनुपात बना लिया। जब मैंने आपको परसेंटेज पढ़ाया था तो उसमें एक चीज बताई थी सक्सेसिव मेथड, और साधारण इसमें चक्रवृद्धि ब्याज में भी मैंने स्टार्टिंग वाली क्लासों में उसे समझाया है। तो सक्सेसिव मेथड क्या होता है मेरे दोस्तों, जैसे मान लीजिए मैंने बताया था कि कोई चीज़ दस परसेंट के रेट से बढ़ रही है, सौ रुपये हैं, ये दस परसेंट के रेट से बढ़ रहे हैं, चक्रवृद्धि ब्याज लगाना है तो दस परसेंट का फ्रैक्शन बनाया, कितना बना, एक बटे दस। अब पहले कोई चीज़ दस थी तो वो कितनी बढ़ी, एक, यानी दस से बढ़कर कितनी हो गई, ग्यारह। एक साल की बात थी तो दस से ग्यारह, जब दूसरे साल की बात होगी तो फिर वही राशि दस से ग्यारह, जो भी राशि होगी वो दस से ग्यारह ही तो हो रही है, सिंपल रेशियो में बढ़ रही है, लेकिन क्रमबद्ध तरीके से बढ़ रही है तो सक्सेसिव लगा दिया। अब यहाँ पर देखिए क्या हो जाता था, दो साल की जब बात होती थी तो दस धाम सौ, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, हमने इसका इसका गुणा कर दिया था, याद है आपको। तो यहाँ पर सेम यही चीज होगी। अब मान लीजिए हमको दो साल का दे दिया जाए कि दो सालों में ये मूलधन था, दो सालों में ये हो गया है, है ना। तो इस तरह से मुझे पता है कि जब एक साल की बात थी फिर दूसरे साल में क्या हो रहा है, उसी का गुणा हो रहा है, यानी स्क्वायर हो रहा है। अब हमको अगर दो साल का दे दिया जाए तो हम इसका अंडर रूट निकाल सकते हैं, और ये रेशियो में है, जितना सिंप्लीफाई हो सकेगा उतना सिंप्लीफाई करेंगे, फिर इसका अंडर रूट निकाल लेंगे, है ना। तो यहाँ पर देखिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तीन से कट जाएगा, तीन चौको बारह, चार सौ अनुपात तीन चौको बारह, तीन चौको बारह, तीन एकम तीन, चार सौ रेशियो चार सौ इकतालीस। दो सालों की बात है, अंडर रूट कर देंगे, कितना आ जाएगा, बीस अनुपात इक्कीस। अब ये राशि अगर बीस रही होगी तो कितनी बढ़ रही है, एक साल में इक्कीस हो रही है, यानी बढ़ कितनी रही है, एक, एक राशि बढ़ रही है बीस से, परसेंट निकालना है, सौ से गुणा करेंगे पांच परसेंट, तो यहाँ पर ब्याज की दर कितनी हो जाएगी, पांच परसेंट।
आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। अगर आपने ये चीज समझ ली तो आपको सारे क्वेश्चंस इस टाइप के बहुत आसानी से आ जाएंगे, है ना। और मेन चीज है आपको टाइम बचाना है परीक्षा में, तो टाइम बचाने के लिए एक बेहतरीन मेथड है। अगला प्रश्न है, किसी निश्चित राशि पर तीन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष के लिए लिया गया चक्रवृद्धि तथा साधारण ब्याज का अंतर सत्ताईस दशमलव दो सात रुपए है, मूलधन ज्ञात करें। रेट तीन परसेंट, टाइम तीन वर्ष, चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर आई माइनस एस आई बराबर सत्ताईस दशमलव दो सात। आपको मूलधन ज्ञात करना है। ऐसा प्रश्न आया है, मूलधन पता नहीं है, मूलधन निकालना है, लेकिन दर हमें दी गई है। दर को क्या करेंगे, फ्रैक्शन में बदलेंगे। फ्रैक्शन में बदला तो तीन बटे सौ, तीन परसेंट का फ्रैक्शन कितना बनेगा दोस्तों, तीन बटे सौ। हर में जो संख्या है टाइम को हर की घात बना देंगे, तो सौ की घात तीन करेंगे तो कितने जीरो लग जाएंगे इसके आगे, छह जीरो। ठीक है, मूलधन आपको पता है, रेट आपको पता है, तो फटाफट ब्याज निकाल लेते हैं कितना लगेगा। इस पर लगेगा देखिए कितना, तीस हजार, तीस हजार, तीस हजार। अगले साल इस देखिए मूलधन पर लग चुका है ब्याज, अब इस ब्याज पर भी ब्याज लगेगा क्योंकि compound interest है। सिंपल इंटरेस्ट निकल चुका है, अब जो बचेगा वो compound interest के लिए निकाला जाएगा, है ना। तो इसका ब्याज निकलेगा, क्या हो जाएगा, नौ सौ। अब इसका और इसका और इसका भी ब्याज यहाँ पर लगेगा, तो कितना होगा देखिए नौ सौ प्लस इसका ब्याज नौ सौ प्लस इसका ब्याज कितना, सत्ताईस। निकालना है आपको अंतर। अंतर निकालेंगे तो देखिए ये सारा कुछ है compound interest, ये ऊपर वाली तीन चीजें हैं सिंपल इंटरेस्ट। अगर इस सब में ऊपर वाले तीन को हटा दिया जाए तो जितना बचेगा वो क्या होगा, C I minus S I, compound interest minus simple interest. तो इसको जोड़ करके देख लेते हैं कितना हुआ, नौ नौ अठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस सौ सत्ताईस, सत्ताईस सौ सत्ताईस रुपए इतना यूनिट निकल करके आया है। ये यूनिट किसके बराबर है, सत्ताईस दशमलव दो सात के।
क्लियर ये चीज? ये यूनिट किसके बराबर है? सत्ताईस दशमलव दो सात के। आपको निकालना क्या है? मूलधन। मूलधन निकालेंगे। यहाँ पर देखिए दो अंकों बाद दशमलव है एक्चुअल में, तो यहाँ पर भी दो अंकों बाद दशमलव लगा दिया जाएगा। तो मूलधन कितना हो जाएगा? दस हजार। आंसर। ठीक है, देखिए प्रश्न दिया गया है कि किसी निश्चित राशि पर पांच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों के लिए लिया गया चक्रवृद्धि तथा साधारण ब्याज का अंतर इकसठ रुपए है, मूलधन ज्ञात कीजिए। रेट पाँच परसेंट, टाइम तीन वर्ष, compound interest minus simple interest बराबर इकसठ। तो पूछा क्या जा रहा है कि मूलधन ज्ञात कीजिए। मूलधन पता नहीं है, मूलधन हमें मानना पड़ेगा। मूलधन मानने के लिए रेट को फ्रैक्शन में बदलेंगे, कितना हो जाएगा? एक बटे बीस। बीस की पावर तीन करेंगे, कितना? आठ हजार। आठ हजार में तीन सालों में ब्याज निकालेंगे, कितना लगेगा? तो कितना निकलेगा? चार सौ, चार सौ, चार। इस पर भी कितना हो जाएगा? बीस, चालीस और इसका एक। Compound interest minus simple interest, ये सारा ऊपर वाला है सिंपल इंटरेस्ट, ये सारा कुछ है compound interest. इसमें सिंपल इंटरेस्ट को माइनस कर दिया जाएगा, बचेगा कितना? इकसठ। और इकसठ यूनिट इकसठ के ही बराबर है, तो मूलधन कितना है? आठ हजार यूनिट। ये किसके बराबर होगा? आठ हजार रुपए के। तो यहाँ पर मूलधन कितना आ जाएगा? आठ हजार रुपए। क्लियर। अगला प्रश्न, किस वार्षिक दर से दो वर्षों में उन्नीस सौ बीस रुपए चौबीस सौ तीस हो जाएंगे? टाइम दो वर्ष, उन्नीस सौ बीस रुपए प्रिंसिपल अमाउंट कितना है? चौबीस सौ तीस।
उन्नीस सौ बीस रुपये चौबीस सौ तीस हो जाएंगे दो वर्षों। सेम वही चीज जो मैंने अभी आपको बताई कि प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो बनाएंगे, एक सौ बानवे जीरो अनुपात चौबीस सौ तीस रेशियो बना लेंगे। दो वर्षों की बात है, अंडर रूट करेंगे दोनों का, लेकिन पहले इसको सिंपल करेंगे। जीरो से जीरो कट जाएगा, तीन से कट जाएगा, तीन छक्का अठारह, तीन दूनी तीन चौको बारह, अनुपात तीन अट्ठे चौबीस, तीन कम तीन। अब ये सिंपल हो चुका है, जितना सिंप्लीफाई होना था हो चुका है। दो वर्षों का है, अंडर रूट लगा देंगे, कितना आएगा आठ नौ, आठ अनुपात नौ। अब पूछा क्या गया है, रेट आपसे पूछा गया है, दर आपसे पूछी गई है। तो दर निकालने के लिए आप क्या करेंगे, ये नौ हो रही है राशि तो कितना बढ़ रहा है एक, आठ से नौ हो रही है एक साल में, है ना, तो कितनी बढ़ रही है एक, कितने में आठ में, गुणित सौ, आठ एक कम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, तो बारह दशमलव पाँच परसेंट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, सेम ऐसे ही है। किस वार्षिक ब्याज दर से बारह सौ पचास रुपए तीन वर्षों में पंद्रह सौ चौहत्तर दशमलव चौसठ हो जाएंगे? यहां पर देखिए टाइम जो है वो तीन वर्ष दे दिया गया है, प्रिंसिपल रेशियो अमाउंट हमको निकालना है, सॉरी दिया गया है, तो बारह सौ पचास प्रिंसिपल दिया गया है, अमाउंट कितना पंद्रह सौ चौहत्तर दशमलव चौसठ दिया गया है, टाइम तीन वर्ष। जब दो वर्षों की बात थी तो हमने अंडर रूट लगाया था, जब तीन वर्षों की बात होगी तो क्या लगाया जाएगा, क्यूब रूट लगाया जाएगा। लेकिन क्यूब रूट लगाने से पहले इसको सिंपल किया जाएगा, जितना सिंप्लीफाई हो सकेगा उतना किया जाएगा। यहाँ पर देखिए तीन जीरो है, यहाँ पर चार सौ चौंसठ है, ये आठ से कट जाएंगे इसलिए इसे पूरा आठ से काटा जाएगा। तो आठ एक कम आठ, आठ पंचे चालीस, आठ छक्का अड़तालीस, आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, पंद्रह छः सौ पच्चीस आ जाएगा। यहाँ पर भी आठ से काटेंगे, आठ एक कम आठ, आठ नैया बहत्तर, पाँच आठ छंग अड़तालीस, आठ अट्ठे चौंसठ और आठ त्रिका चौबीस, उन्नीस छः सौ तिरासी। इसका निकाला जाएगा क्यूब रूट, क्योंकि यहाँ पर क्यूब है, है ना, तीन वर्ष हैं, इसीलिए इसका क्यूब रूट निकाला जाएगा। और क्यूब रूट निकालना मैंने एक वीडियो में मेरी प्लेलिस्ट में पड़ी होगी, उसमें आप जाकर के देख सकते हैं। क्यूब रूट निकालना मैंने बताया है कि कैसे आप आसानी के साथ क्यूब रूट निकाल सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर भी देख लेंगे, इकाई का अंक पाँच है और ये तीन चीजें हटा देंगे, पाँच आ जाएगा। यहाँ पर पंद्रह है तो क्यूब करके देखेंगे, दो दूनी चार दूनी आठ, पंद्रह से कम वाला क्यूब रूट ले लेंगे और क्योंकि तीन का करेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा, वो ज़्यादा, तो ये क्या हो जाएगा पच्चीस। अगर आप इसे ज़्यादा अच्छे से समझना चाहते हैं तो एक वीडियो प्लेलिस्ट में पड़ा है, आप उसे जाकर के देख सकते हैं कि क्यूब रूट कैसे निकाला जाए। यहाँ पर देखिए तीन है तो यहाँ पर इकाई का अंक जो होगा वो सात होगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा दो, तो आंसर कितना आ जाएगा पच्चीस रेशियो सत्ताईस। और जब ये रेशियो आया है, इस रेशियो का क्या मतलब है, सॉरी ये आंसर नहीं है, ये बस रेशियो आया है कि एक साल में राशि कितनी बढ़ रही, पच्चीस से कितनी बढ़ रही है, सत्ताईस हो रही है, यानी दो बढ़ रही है। तो दो बढ़ी पच्चीस में, तो परसेंट कितना, दर कितनी, किस रेट से बढ़ी, पच्चीस चौको सौ, चार दूनी आठ, रेट क्या हो जाएगा आठ परसेंट, और ये आठ परसेंट आपका आंसर होगा। ठीक है। कोई निश्चित राशि किसी निश्चित चक्रवृद्धि ब्याज की दर से सैंतीस वर्ष में सत्रह सौ चौंसठ तथा अड़तीस वर्ष में अठारह सौ आठ दशमलव एक जीरो रुपए हो जाती है। वार्षिक ब्याज की दर प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए एक चीज मैंने आपको बताई है कि चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है कि जैसे ही एक साल खत्म होगा उस पर जो ब्याज उसको मिला होगा वो ब्याज उसी मूलधन में जुड़ जाएगा और ब्याज जुड़ने के बाद वो उसका नया मूलधन हो जाएगा। फिर अगले साल जब ब्याज काउंट होगा तो उस नए मूलधन पर काउंट होगा, यानी मूलधन जो पुराना रहा होगा उस पर भी ब्याज लगेगा और जो ब्याज नया मिला होगा उस पर भी ब्याज लगेगा। तो यही यहाँ पर आपको करना है कि सैंतीस वर्ष में कितना हो रहा है, सत्रह सौ चौंसठ। सैंतीस वर्ष का जो ब्याज है, सॉरी सैंतीस वर्ष में जो राशि हो रही है कितनी हो रही है सैंतीस वर्षों में, सत्रह सौ चौंसठ, और अड़तीस वर्षों में कितनी हो रही है अठारह सौ आठ दशमलव एक जीरो, इतनी राशि हो रही है। आपको देखना है कि एक साल में कितना परिवर्तन हो रहा है, कितनी राशि बढ़ रही है। जितनी बढ़ रही होगी मेरे दोस्तों जितनी भी राशि बढ़ रही होगी वही उसका ब्याज होगा, इस राशि पर लगा हुआ ब्याज होगा और उसी ब्याज से हम काउंट कर लेंगे कि किस रेट से ये ब्याज लगा है, कितनी दर पर ये ब्याज लगा है। तो यहाँ पर देखिए कितना ब्याज आया। ब्याज निकालने क्या करेंगे, निकालने के लिए 1808.1 में 1764 को माइनस कर दिया जाएगा, कितना आ जाएगा एक, आठ में चार जाएगा चार, दस में छह जाएंगे चार, कितना आएगा चवालीस दशमलव एक। ये ब्याज है, किस पर लगा है, इस सत्रह सौ चौसठ पर, सत्रह सौ चौसठ गुणित सौ। क्लियर है चीज, सत्रह सौ चौसठ गुणित सौ काट दिया जाएगा। देखिए चार बार जाएगा ये, और यहाँ पर दशमलव है हटा देंगे, यहाँ पर जीरो बढ़ेगा तो यहाँ पर भी जीरो बढ़ जाएगा। इसको काटेंगे चार दूनी आठ दशमलव चार पंचे बीस, ढाई परसेंट का ब्याज लगेगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, कोई राशि तेईस वर्ष के अंत में बारह सौ रुपए और पच्चीस वर्ष के अंत में सत्रह सौ अट्ठाईस रुपए हो जाती है, वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात करें। एक चीज आपको देखने को मिल रही है कि तेईस वर्ष में कितनी हो रही है बारह सौ, पच्चीस वर्ष में कितनी हो रही है सत्रह सौ अट्ठाईस। तेईस से पच्चीस गैप कितना है दो वर्षों का, दो वर्षों का गैप है और राशि कितनी हो रही है दो वर्षों में बदल रही है, बारह सौ थी, बारह सौ से कितनी हो रही है सत्रह सौ अट्ठाईस, दो वर्षों में, टाइम है दो वर्ष। अब देखिए राशि मूलधन कुछ भी रहा हो, तेईस वर्षों में वो कुछ भी हुई हो, तेईस वर्षों में वो बारह सौ हो गई। अब इसके बाद ये नया मूलधन बन गया है, अब इस पर ब्याज लगेगा अगले साल, फिर वो नया मूलधन बन जाएगा, फिर उसी रेट से उस पर ब्याज लगेगा, तब जाकर के कितना आ रहा है सत्रह सौ अट्ठाईस। यानी यहां पर अगर कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये बारह सौ क्या है प्रिंसिपल है और ये क्या है अमाउंट, इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं। दो वर्षों की बात हो रही है, सबसे पहले इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे जितना हो सकेगा। जब ये सिंप्लीफाई हो जाएगा तो ये दो वर्ष के लिए है तो इसको अंडर रूट कर देंगे, जितना आएगा रेशियो उसी से इसका रेट निकाल लेंगे। यही इसका सबसे आसान मेथड है। ये दोनों तरफ चार से काट देंगे, ये क्या है प्रिंसिपल है, ये क्या है अमाउंट, इन दोनों को रेशियो बनाएंगे, चार से काटेंगे, चार तिया बारह तीन सौ, चार चौको सोलह, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, तो चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, चार एकम चार, चार अट्ठे बत्तीस। अब ये तीन से कट जाएगा, तीन दूनी छः, तीन पच्ची पंद्रह, तीन तिरक्का नौ, तीन छक्का अठारह, पच्चीस रेशियो छत्तीस बन चुका है। जब पच्चीस रेशियो छत्तीस बना, दो वर्ष की बात है, यहाँ पर अंडर रूट लगा देंगे, अंडर रूट लगाया तो पाँच छः, दो वर्षों में 25 से 36 हो रही थी राशि, तो एक वर्ष में कितनी हो रही है? 5 से 6। कितना ब्याज लग रहा है? एक, किस पर? 5 पर गुणित 100। ब्याज कितना है? 20% पर एनम पर ईयर, है ना। वार्षिक ब्याज की दर क्या है? 20%। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कोई धनराशि दो वर्ष में दो गुना हो जाती है तो चक्रवृद्धि ब्याज की लगभग ब्याज दर ज्ञात करें। लगभग ब्याज दर आपको बतानी है चक्रवृद्धि ब्याज की, दो वर्षों में दो गुना हो रही है, टाइम है दो वर्ष, लगभग दो गुना हो, सॉरी दो गुना हो रही है दो वर्षों में, यानी अगर राशि एक थी तो कितनी हो रही है? दो। अगर ये प्रिंसिपल था तो ये है अमाउंट दो वर्षों में। अब दो वर्षों की बात है, एक वर्ष का निकालना है, दोनों को अंडर रूट कर देंगे, रेशियो बना देंगे प्रिंसिपल और अमाउंट का। अंडर रूट करेंगे तो एक का एक ही आएगा। अंडर रूट दो की वैल्यू क्या होती है? 1.41 करके कुछ होती है, 1.41 ऐसे ही आगे होती है ना। तो हमको लगभग में निकालना है, दो पॉइंट तक निकाल लेंगे, इसी में देख लेंगे लगभग कुछ मैच हो रहा है या नहीं, है ना। अब देखिए ब्याज हमको निकालना है कि रेट क्या है, तो क्या करते थे, ये मिश्र धन में मूलधन को माइनस किया तो 1.41 में एक माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा? दशमलव चार एक बटे किस पर, एक पर ब्याज मिला एक साल में, गुणते सौ। क्लियर है चीज। अब देखिए ब्याज की दर बतानी है कितनी हो जाएगी, ये एक है दशमलव चार एक ही रहेगा, सौ से गुणा करेंगे तो ये दशमलव हट जाएंगे, या फिर ये दशमलव हटाया नीचे दो जीरो, सौ से सौ कैंसिल, कितना है इकतालीस परसेंट लगभग। क्यों लगभग? क्योंकि यहाँ पर भी आगे और कुछ भी आ सकता था, तो ये इकतालीस पॉइंट में कुछ जाएगी वैल्यू, है ना, अगर रियल वैल्यू की बात करेंगे तो। ऐसे ही अगला प्रश्न दिया गया है कि कोई निश्चित राशि किसी चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार वर्षों में दोगुना हो जाती है तो संभव ब्याज की दर ज्ञात करें।
टाइम चार वर्ष का है इस बार, राशि वही एक से दो हो रही है। ये था प्रिंसिपल, ये है अमाउंट। अगर एक थी तो एक से दो हो रही, कितने वर्षों में? चार वर्षों में। जब दो वर्षों की बात थी तो वर्गमूल निकाला, जब तीन वर्षों की बात थी तो घनमूल निकाला। अब चार वर्षों में इसका क्या निकालेंगे? यहाँ पर चार का, इसकी जो करड़ी होगी उसकी घात क्या लगा देंगे? चार। ठीक है, अब देखिए एक है तो इसका तो होगा एक, और जो ये दो है हमको पता है इस दो का वर्गमूल क्या होता है, दो का वर्गमूल क्या हो जाता है? 1.41 समथिंग। यहां पर ये चार था, इसका हमने अंदर एक स्क्वायर कर, ये मान लीजिए वर्गमूल कर दिया, तो यहां पर अब इसका वर्गमूल करने को ही बचा है, है ना। इसका फिर से वर्गमूल करेंगे 1.41 का, भाग से करना पड़ेगा एक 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 एक, यहाँ पर हो जाएगा दो दशमलव चार एक, तो यहाँ पर पॉइंट लगा लिया जाएगा। अब ये कितनी बार जाएगा? लगभग दो बार जा सकता है, दो दूनी चार, दो दूनी चार, थोड़ा सा ज्यादा है यानी यहाँ पर थोड़ा कम बार जाएगा, है ना, लेकिन लगभग एक दशमलव दो आएगा। इसका मान कितना आएगा? लगभग एक दशमलव दो करके कुछ आएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक था, अनुपात कितना होना? एक दशमलव दो। ब्याज निकालना है, ब्याज कैसे निकलेगा? दशमलव दो, इसमें इसको माइनस कर देंगे, इस पर ब्याज लगा है एक गुणते सौ, तो ब्याज कितना आया? बीस परसेंट लगभग। ऑप्शन में देखेंगे तो उन्नीस परसेंट है, सोलह है, सत्रह है, पच्चीस है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि दो से थोड़ा सा कम होगा। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 20 परसेंट के समथिंग, तो 20 परसेंट से थोड़ा सा कम कौन सा है? 19 परसेंट लगभग, तो यही आंसर आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कोई निश्चित राशि किसी चक्रवृद्धि ब्याज की दर से छह वर्षों में दोगुनी हो जाती है, तीस वर्षों में यह कितनी गुनी होगी? छह वर्षों में दोगुनी हो रही है। कोई राशि है, मान लीजिए ये राशि है, दो हो जा रही है कितने वर्षों में? छह वर्षों में।
ये चीज, एक चीज आप जानिए कि जो चक्रवृद्धि ब्याज होता है उसमें जो रेशियो रहता है बढ़ने का ब्याज का, वो बराबर रहता है, है ना। अगर ये एक से दो हो रही है तो अगले साल भी जो राशि होगी वो एक से दो होगी, यानी अपनी दो गुनी होगी, है ना। तो यहाँ पर दो है तो अब ये छह वर्षों में दो गुनी हुई है तो अगले छह वर्षों में फिर से दो गुनी होगी, कितनी हो जाएगी? चार, अगले छह वर्षों में। फिर अगले छह वर्षों में ये राशि फिर अपनी दो गुनी हो जाएगी, आठ, आठ हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए यहां से आपको क्या निकालना है कि तीस वर्षों में कितनी गुनी होगी, तो छः, छः बारह, छः अठारह, ऐसे ही चौबीस, तीस, ऐसे ही चलता जाएगा और राशि दोगुनी होती जाएगी, है ना। जैसे यहाँ पर आठ से फिर क्या हो जाएगा सोलह, छह वर्षों में, फिर सोलह से बत्तीस, छह वर्षों में। तो देखिए छः, छः बारह, छः अठारह, छः चौबीस, छः तीस, तीस वर्षों में कितनी हो गई अपनी राशि, वो अपनी कितनी गुनी, बत्तीस गुनी हो गई है। लेकिन क्या आप इतना ही बनाते चले जाएंगे परीक्षाओं में? तो ऐसा नहीं करना है। यहाँ पर केवल आपको एक टर्म समझनी है कि क्या है। देखिए छह वर्षों में कितनी हो रही है, दो गुनी, तो इसको दो की घात एक कर सकते हैं। एक बार जब परिवर्तन हुआ छह वर्ष बाद तो वो दो की घात एक हो गई, दो गुनी हुई। तो अगले छह वर्षों में यानी अगली बार दो की घात दो, फिर अगली बार दो की घात तीन, फिर अगली बार दो की घात चार, दो की घात पांच। छह वर्षों में जब एक बार राशि बढ़ी तो दो की घात एक हुई। अब छह दूनी बारह वर्षों में दो की घात दो, छह तिया अठारह वर्षों में दो की घात तीन। अगर ऐसे ही पूछता आपसे कि साठ वर्षों में यह राशि कितनी गुनी हो जाएगी, तो साठ वर्षों में छह गुणित दस करना पड़ता, क्योंकि छह छह वर्षों में दो गुनी हो रही है तो छह गुणित दस करना पड़ता, तो राशि कितनी हो जाती, दो की घात दस गुनी। क्लियर? जितने से यहाँ पर गुणा कराएंगे राशि उतनी ही दो की घात बढ़ा देंगे, ठीक है। चलिए एक प्रश्न और ऐसे ही देख लेते हैं। कोई राशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से नौ वर्षों में तिगुनी हो जाती है, छत्तीस वर्षों में यह कितनी गुनी होगी? एक से कितनी हो रही है, तीन, नौ वर्षों में।
छत्तीस वर्षों में, यानी नौ गुणित चार वर्षों में कितनी गुनी हो जाएगी? तो एक वर्ष में तीन गुनी हो रही है, अब ये फिर तीन गुनी होगी, फिर तीन गुनी होगी, ऐसे ही तो होगा। तो तीन की घात चार गुनी हो जाएगी। तीन तरफ का नौ त्रिक सत्ताईस तिया इक्यासी, कितनी गुनी? इक्यासी गुनी। क्लियर? इसी तरह से आपको ये गुने वाले प्रश्न निकालने, ठीक है। इसको ऐसे ही चार बार करेंगे ना, नौ वर्ष, फिर अठारह, सत्ताईस हो जाएगा, यहाँ पर छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस वर्षों में पूछा गया है। तीन से फिर तीन गुनी होगी नौ, फिर तीन गुनी होगी सत्ताईस, फिर तीन गुनी होगी कितनी? इक्यासी। बस यही इक्यासी आपका आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये सारे प्रश्न समझ में आए होंगे, आपको इनका मेथड समझ में आया होगा, आपको इन प्रश्नों को करने में थोड़ा सा सरलता हो, हुई होगी। तो ऐसे ही कुछ मेथड जानने के लिए, सीखने के लिए हमारे साथ जुड़िए और लोगों को भी जोड़िए, शेयर करिए इस वीडियो को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।